आज की वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो या तो आपका बच्चा तीन महीने का होने वाला है या फिर तीन महीने का हो चुका है। आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि तीन महीने के बच्चे का वज़न, बच्चे की लंबाई कितनी होती है, तीन महीने के बच्चे को कितना सोना चाहिए एक दिन में, बच्चा तीन महीने का होने पर क्या-क्या नई चीज़ें करने लग जाता है और क्या चीज़ें अगर आपका बेबी नहीं करता है तो आपको डॉक्टर के पास लेके जाना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले बात करेंगे बच्चे के वेट और हाइट के बारे में। तो अगर आपकी बेबी गर्ल है तो बेबी का जो एवरेज वेट है तीन महीने में वो 4.7 किलो से लेकर 6.3 किलो हो सकता है और बेबी की जो हाइट है वो 59.8 सेंटीमीटर तक हो सकती है। वहीं अगर आपका बेबी बॉय है तो एवरेज वेट जो है 5.1 किलो से लेकर 6.9 किलो और लंबाई 61.4 सेंटीमीटर तक हो सकती है। आप जानते हैं कि तीन महीने के बच्चे क्या-क्या चीज़ें करने लगते हैं। नंबर वन चीज़, आपके बच्चे की नज़र भी अच्छी हो जाती है। देखिए, जब बच्चा जो है एक दो महीने का होता है ना, तब तक उसकी नज़र इतनी अच्छी नहीं होती है, पर तीन महीने के आसपास का या तीन महीने का जब आपका बेबी हो जाता है तो वो आसपास की चीज़ों को अच्छे से ऑब्जर्व करने लग जाता है। नंबर टू, बच्चे की सुनने की क्षमता भी पहले से अच्छी हो जाती है। बच्चे अब आसपास की आवाज़ सुनकर रिएक्शन देने लग जाते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि आपका तीन महीने का बेबी जो है ना, आपके घर में सभी को पहचानने लग जाता है, पर जब भी कोई स्ट्रेंजर आता है ना बच्चे के सामने तो वो उन्हें देखकर रोने लग जाता है। इसके अलावा तीन महीने का बच्चा जो है अपने हाथ में चीज़ें जो हैं उनको होल्ड करने लग जाता है, थोड़ा पकड़ने लग जाता है। बहुत अच्छे से उसकी ग्रिप नहीं बनेगी अभी, पर हाँ थोड़ा बहुत चीज़ें पकड़ने लग जाता है। ज़्यादा हाथ पैर बेबी जो है चलाने लग जाता है। कभी-कभी बच्चा जो है थोड़ा सा पलटी मारने की कोशिश भी करता है और अब बेबी ना थोड़ी सी गर्दन संभालने लगता है। ये नहीं बोल रही मैं पूरी नेक कंट्रोल करने लग जाएगा, पर हाँ पहले के मुकाबले से बच्चे के गर्दन में थोड़ा सा आप इम्प्रूवमेंट देखेंगे, बच्चा अपनी थोड़ी सी गर्दन संभालता है। तीन महीने का बच्चा बहुत अच्छे से तो नहीं, पर थोड़ी-थोड़ी आवाज़ जैसे कि आ, ऊ ऐसी आवाज़ें निकालने लग जाता है। बच्चे का स्लीपिंग पैटर्न भी एक सेट हो जाता है। जहां बच्चा जो है रात रात भर उठता था तो ऐसा नहीं है, बच्चे का एक पैटर्न सेट हो जाता है और बच्चा पूरे दिन में जो है तेरह से सोलह घंटे की नींद लेता है। पर ये जो चीज़ें मैंने बताई हैं, ये तीन महीने के बच्चे जो हैं अक्सर करने लग जाते हैं। कुछ बच्चे इससे पहले भी सारी चीज़ें कर सकते हैं और कुछ बच्चे इससे थोड़ा सा पंद्रह बीस दिन बाद से ही सारी चीज़ें करने लग जाते हैं। पर जो मैं चीज़ें अब आपको बताने वाली हूँ, अगर आपका तीन महीने का बेबी ये सारी चीज़ें नहीं कर पा रहा है तो आपको बेबी को डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। अगर आपका बेबी आपके घर के लोगों को देखकर कोई रिएक्शन ही नहीं देता है, ना हंसता है, ना मतलब बात करने की कोशिश करता है, कोई रिएक्शन नहीं देता है, तो आपको बेबी को डॉक्टर को दिखाना है। इसके अलावा अगर बच्चा कोई भी आवाज़ आ ब कुछ भी नहीं बोल पा रहा है और बच्चा जो है अगर तीन महीने का होने पर भी अपने गर्दन को बिल्कुल नहीं संभाल पा रहा है, मतलब जैसा वो एक महीने की उम्र में संभाल पाता था वैसा ही अभी है, कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं लग रहा है, तो भी आपको बेबी को डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अब बात करते हैं कि तीन महीने के बच्चे की केयर करते वक्त आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है।
आपको बच्चे की जो है डेली मसाज करनी है। नंबर टू, बेबी को आपको डेली नहलाना है, बच्चे के कान, नाक सब आपको अच्छे साफ करने हैं और हर तीन से चार घंटे में बच्चे का आपको डायपर चेंज करना चाहिए। बच्चे को हर दो से तीन घंटे में आपको ब्रेस्ट फीड डिप कराना है या फिर अगर फार्मूला मिल्क पिलाते हैं तो फार्मूला मिल्क पिलाना है। और इसके अलावा जब आपका बच्चा ढाई महीने का ऊपर हो जाए तो बच्चे को आपको टमी टाइम देना स्टार्ट कर देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इन सब चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखें। अपने बेबी का भी माइलस्टोन्स देखेंगे क्या क्या चीज़ें आपका बेबी करने लग गया है तीन महीने की उम्र में। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.